एक आदमी ने 5 रुपे में 3 किदर से कुछ अंडे खरी दे तो मैं कोस्ट प्राइस दे रखा है 5 रुपे और कितने अंडे खरी दे हैं 3 किदर से और उन्हें 12 रुपे में 5 किदर से बेच दिया तो हमें सेलिंग प्राइस दे रखा है 12 रुपे में 5 किदर से बेच दिया अब हमें इस quantity को same करना है इसके लिए हम 5 से multiply करेंगे तो हमें इस side भी 5 से multiply करना पड़ेगा अगर हम यहां 3 से multiply करेंगे तो हमें यहां भी 3 से multiply करना है अब यह हो जाएगा हमारा 15 और यह कितना बनेगा 25 और यह 36 अब उसने 25 और में 15 अंडे खरीदे हैं और 36 और में उनको बेच दिया तो इसे कितना profit हुआ 11 और हमें दे रखा है 143 यह इसका कितना गुना है 13 और हमें अंडे कितने दिये थे 15 इसको भी हमें से 13 से multiply करेंगे तो हमारे पास आएगा 195 और यह यह मारा answer है यह में आपसन सी में दे रखा है